bollywood actor hrithik roshan इन दिनों लगातार चर्चा में बने हुए हैं। हाल ही में उनकी फिल्म विक्रम वेधा के बायकॉट को करने की मांग हो रही थी क्योंकि उन्होंने आमिर खान की फिल्म लाल सिंह चड्ढा की तारीफ कर दी थी। अब Hrithik Roshan online food delivery company Zomato के एड को लेकर चर्चा में आ गए हैं। दरअसल इस विज्ञापन को जमकर विवाद हो रहा है। hrithik roshan के एड को लेकर कहा जा रहा है कि इससे धार्मिक भावनाएं आहत हुई हैं, यहां तक कि उनसे माफी मांगने के लिए कहा गया। विवाद को बढ़ता देख zomato ने माफी मांग ली है। आइए जानते हैं कि आखिर पूरा मामला क्या है। hrithik roshan zomato का विज्ञापन करने नजर आते हैं। इसके नए एड में वो कह रहे हैं, थाली का मन किया, ujjain में है तो महाकाल से मंगा लिया। इस वीडियो के सामने आते ही विवाद हो गया। hrithik roshan के विज्ञापन का तेजी से विरोध हो रहा है। महाकाल मंदिर के पुजारी ने इसको लेकर कड़ी आपत्ति जताई और hrithik roshan और कंपनी से माफी की मांग की है। पुजारियों का कहना है कि महाकाल मंदिर से इस तरह से कोई थाली पूरे देश में क्या ujjain में भी डिलीवर नहीं की जाती है, बल्कि सिर्फ श्रद्धालुओं को मंदिर के सामने वाले क्षेत्र में फ्री में दी जाती है। ujjain के महाकाल मंदिर के पुजारी का कहना है कि जो कंपनी ग्राहकों को वेज और नॉन वेज खाने की ऑनलाइन डिलीवरी करती है, उसे तुरंत महाकाल के नाम की थाली का विज्ञापन बंद कर देना चाहिए, वरना पुलिस में शिकायत की जाएगी। कंपनी ने अगर माफी नहीं मांगी तो हम कोर्ट जाएंगे। वहीं ujjain mahakal मंदिर समिति के अध्यक्ष कलेक्टर आशीष सिंह ने विज्ञापन को बना फैक्ट वाला और भ्रामक बताया है। महाकाल मंदिर में सिर्फ अन्न क्षेत्र में ही प्रसाद ग्रहण किया जा सकता है, यहां से कहीं भी थाली नहीं भेजी जाती है। विवाद को बढ़ता देख online food delivery company Zomato ने माफी मांग ली है। zomato ने एक बयान जारी किया है। इस बयान में कहा गया है, hrithik roshan के विज्ञापन में ujjain के कुछ पिन कोड में महाकाल रेस्टोरेंट का जिक्र किया गया था, न कि श्री महाकालेश्वर मंदिर का। महाकाल रेस्टोरेंट ujjain रेस्टोरेंट है। ये वीडियो हमारे पैन india कैंपेन का हिस्सा है, जिसमें हमने हर शहर में चलाया है। हमने लोकप्रियता के आधार पर ही महाकाल रेस्टोरेंट का चयन किया था। हम ujjain के लोगों की भावनाओं का सम्मान करते हैं। हमने तुरंत ही इस एड की ब्रॉडकास्टिंग पर रोक लगा दी है। हमारा मकसद किसी को भावनाओं को ठेस पहुंचाना नहीं थी। हम सभी से माफ़ी मांगते हैं। ऐसे और अपडेट के लिए और हमारे चैनल के साथ जुड़ने के लिए लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कीजिए।